यूएन के बाद पाकिस्तान को ट्रंप की चेतावनी, India कुछ सख्ती से करने पर कर रहा है विचार। कहा, भारत पाकिस्तान के बीच हालत है खतरनाक।
It's a terrible thing going on right now between Pakistan and India is a very, very bad situation, and it's a very dangerous situation.
Pulwama में crpf जवानों पर कायराना हमले के बाद भारत पाकिस्तान के बीच पैदा हुए तनाव को अमेरिकी राष्ट्रपति Donald Trump ने बेहद खतरनाक बताया है। राष्ट्रपति ने कहा कि उन्हें लगता है इस मामले में भारत कुछ बड़ा करने की सोच रहा है। वॉशिंगटन स्थित ओवल ऑफिस में पत्रकारों से बात करते हुए उन्होंने पत्रकारों से कहा कि इस वक्त भारत पाकिस्तान के बीच खतरनाक चीजें हो रही हैं। यह एक बहुत खराब स्थिति है। दोनों देशों के बीच हालत बेहद खराब है। हम लोग चाहेंगे कि ये सब बंद हो। कुछ ही दिन पहले कई लोग मारे गए थे।
It's a terrible thing going on right now between Pakistan and India is a very, very bad situation, and it's a very dangerous situation between the two countries. And we would like to see it stop. A lot of people were just killed, and we want to see it stopped. We're very much involved in that, yes, if that's what you're referring to.
आगे ट्रंप ने कहा, लगता है कि भारत कुछ बड़ा करने की सोच रहा है। ट्रंप ने कहा, India कुछ सख्ती से करने पर विचार कर रहा है। भारत ने अभी अभी अपने 50 लोग खोए हैं। इसके बारे में कई लोग बात कर रहे हैं, लेकिन ये बहुत नाजुक बैलेंस चल रहा है। अभी जो कुछ कश्मीर में हुआ है, इस वजह से इस वक्त भारत पाकिस्तान के बीच काफी दिक्कतें हैं। ये बहुत खतरनाक है। इसके अलावा पाकिस्तान के खिलाफ बोलते हुए राष्ट्रपति ट्रंप ने कहा कि पाकिस्तान को पहले अमेरिका 1.3 बिलियन डॉलर की सालाना सहायता करता था, जिसे अब बंद कर दिया गया है, क्योंकि पाकिस्तान से हमने कई मुद्दों पर मदद मांगी, लेकिन पाकिस्तान ने कभी हमारी मदद नहीं की। जिसके बाद मैंने अपने कार्यालय में पाकिस्तान को दी जाने वाली 1.3 बिलियन डॉलर की सहायता को रोक दिया है।
No, I stopped paying Pakistan the $1.3 billion that we were paying them. In the meantime, we may set up some meetings with Pakistan. Pakistan was taking very strong advantage of the United States under other presidents, and we were paying Pakistan $1.3 billion a year. I ended that payment to Pakistan because they weren't helping us in a way that they should have.
बता दें कि Pulwama में crpf जवानों के काफिले पर हुए हमले के बाद भारत और पाकिस्तान के बीच तनाव चरम पर पहुंच गया। इस हमले में भारत के 40 जवान शहीद हो गए थे। हमले के तुरंत बाद पाकिस्तान समर्थित आतंकी संगठन जैश ए मोहम्मद ने इस हमले की जिम्मेदारी ली। इस आतंकी हमले के बाद भारत ने इसके लिए सीधे तौर पर पाकिस्तान को जिम्मेदार ठहराया। भारत ने तुरंत कार्रवाई करते हुए पाकिस्तान से मोस्ट फेवर्ड नेशन का दर्जा छीन लिया।
इसके अलावा पाकिस्तान से आने वाले सामान पर इंपोर्ट ड्यूटी को 200% तक बढ़ा दिया गया। यूएन की निर्णय लेने वाली सबसे बड़ी संस्था संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद ने भी इस हमले की निंदा की। यूएनएससी ने आतंकी संगठन जैश ए मोहम्मद का जिक्र करते हुए कहा कि इस हमले के पीछे आतंक के जिन सरपरस्तों का हाथ है उन्हें सजा मिलनी चाहिए। यूएनएससी ने इस मामले को जघन्य और कायराना हरकत बताया। इस बीच अमेरिका के न्यू जर्सी और न्यूयॉर्क में भारतीय मूल के लोगों ने पुलवामा आतंकी हमले के खिलाफ प्रदर्शन किया और विश्व समुदाय से पाकिस्तान के खिलाफ कार्रवाई करने की मांग की। न्यू जर्सी से रॉबर्ट एल्बर्ट प्लेस में भारतीय समुदाय के दर्जनों लोग इकट्ठे हुए और पाकिस्तान मुर्दाबाद के नारे लगाए। इस तरह न्यूयॉर्क में 22 फरवरी को पाकिस्तान कंसुलेट के सामने 100 से ज्यादा लोग जमा हुए और पुलवामा हमले के खिलाफ प्रदर्शन किया। ब्यूरो रिपोर्ट, bharat tak.